मित्रों जय माता दी, आप देखें धर्म शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं गृह आरंभ यानी कि bhumi pujan का मुहूर्त कौन कौन से दिन बन रहा है जुलाई 2024 में। लगातार दो महीनों तक शुक्र के अस्त होने के कारण मई और जून में कोई मुहूर्त नहीं रहा था bhumi pujan के लिए, तो जुलाई में ज़्यादातर लोग bhumi pujan कर रहे हैं, तो उनका क्या मुहूर्त होना चाहिए उसकी चर्चा ही हम इस वीडियो में करने वाले हैं। देखिए, हम सभी कोई भी जब घर बनाते हैं तो बहुत ही सारी उनकी गाढ़ी कमाई इसमें लगती है और घर बनाने का सौभाग्य जीवन में कभी-कभी ही मिल पाता है। ज़्यादातर लोगों को तो जीवन भर ये सौभाग्य मिल भी नहीं पाता है। तो ऐसे में जब हमें भगवान ने इस लायक बनाया, इसके लिए तैयार किया है, तो हम एक अच्छे मुहूर्त में ही उसका चयन करें गृह निर्माण के लिए, ताकि भगवान की पूजा भी अच्छे से संपन्न हो पाए और साथ ही हम जो ये घर बना रहे हैं इसमें हम इसका उपभोग पूरे अच्छे तरीके से कर पाएँ और हमारे बेटे पोते भी इस घर का उपभोग कर पाएँ। तो इतनी अच्छी कामना के साथ गृह निर्माण करना ही चाहिए। तो आइए उन्हीं मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन-किन परिस्थितियों में बिल्कुल भी bhumi pujan या गृह निर्माण नहीं करना चाहिए, वो नोट पहले कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है अलग-अलग जगह में ज़्यादातर लोग कम जानकारी के कारण कुछ भी मुहूर्त सजेस्ट कर देते हैं आपको। तो आपको कम से कम इतना तो ज़रूर पता होना चाहिए कि किन-किन परिस्थितियों में कोई मुहूर्त नहीं निकलता है, वो नोट कर लीजिए पहले। रविवार और मंगलवार को किसी भी परिस्थिति में गृह निर्माण नहीं करना चाहिए, bhumi pujan नहीं करना चाहिए। दूसरा, राहु काल हर रोज ही आता है, तो जिस दिन भी गृह निर्माण का मुहूर्त हो उस दिन भी राहु काल का जो समय है उसको छांट लेना चाहिए। उस समय आप आरंभ ना करने लगे, इसको ध्यान में रखना चाहिए। राहु काल की जानकारी हमारे चैनल पे पंचांग के वीडियो में आपको मिलती रहती है। हर रोज ही एक दिन पहले ही शाम के चार बजे पंचांग आ जाता है हमारे चैनल पे, वहां पे आप देख सकते हैं कल राहु काल कितने बजे है। तीसरा, भद्रा यानी कि विष्टिकरण जब जब चले तब तब भी आपको गृह निर्माण नहीं करना चाहिए। अभी जो मैं मुहूर्त बताऊंगा आपको उसमें भद्रा नहीं रहेगा, भद्रा रहित मुहूर्त बताऊंगा। लेकिन बहुत सारे लोग या इंटरनेट पे भद्रा में भी आपको मुहूर्त बताया हुआ रहता है, तो यहाँ पे आपको सचेत रहना चाहिए। भद्रा में अशुभ मुहूर्त का निर्माण होता है, उसमें गृह निर्माण नहीं करना चाहिए, bhumi pujan भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा चर लग्नों में गृह निर्माण नहीं करना चाहिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, दिन भर कोई ना कोई लग्न चलता ही रहता है। पंचांग के वीडियो में मैं उसकी जानकारी भी आपको देता रहता हूं कि किस समय से किस समय तक कौन सा लग्न रहने वाला है। इसमें से जो चर लग्न होते हैं ना, इसमें अगर कोई गलती से भी गृह निर्माण कार्य आरंभ कर ले, bhumi pujan कर ले, तो ऐसे में उस घर का लंबे समय तक वो उपभोग नहीं कर पाते हैं। कहीं किसी कारण से जाना पड़ जाता है, वो घर बेचना पड़ जाता है, कुछ ना कुछ ऐसी समस्या आती है कि उस घर का उपभोग वो लंबे समय तक नहीं कर पाते हैं। तो चर लग्नों में ना करें आरंभ, इसका ध्यान रखें। पांचवा, रिक्ता तिथियों जैसे कि चतुर्थी, नवमी और चतुर्दशी में कभी भी गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग कम जानकारी के कारण आपको चतुर्थी, नवमी या चतुर्दशी में भी मुहूर्त निकाल के दे देते हैं और इंटरनेट पे तो खैर इस बात का ध्यान ही नहीं रखा जाता है, वो तो किसी भी दिन आपको दे देते हैं, क्योंकि वहाँ पे सॉफ्टवेयर होता है, उनको सॉफ्टवेयर को बताया हुआ ये वाला नक्षत्र आपको लेना है, ये वाला तिथि आपको लेना है, बस वो छांट के जिस दिन भी आया उस दिन आपको परोस देते हैं। तो चतुर्थी, नवमी और चतुर्दशी तीनों तिथियों में कभी भी गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा छठा है, चंद्रमा जब गृह स्वामी की राशि से आठवें भाव में हो तब भी गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। मान लीजिए अमुक दिन बहुत ही अच्छा मुहूर्त है, मेरे वीडियो में भी आपने देखा कि इस दिन बहुत अच्छा मुहूर्त है, लेकिन जो गृह स्वामी है उनकी राशि से चंद्रमा आज यानी कि उस दिन जिस दिन मुहूर्त है उस दिन चंद्रमा आठवें भाव में हो तो उनको गृह निर्माण कार्य उस दिन आरंभ नहीं करना चाहिए। सबके लिए तो वो मुहूर्त अच्छा है, लेकिन उनके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि चंद्रमा उस दिन आठवें हैं। ऐसे घर का उपभोग जो है वो गृह स्वामी नहीं कर पाते हैं लंबे समय तक, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, इसका जरूर ध्यान रखना चाहिए। सातवां, शुक्र और गुरु के अस्त होने पर भी bhumi pujan वर्जित है। अभी शुक्र और गुरु अस्त हुए थे मई और जून में, तो अब थोड़े लंबे समय के बाद ही शुक्र अस्त होंगे और गुरु अस्त होंगे, तो जब भी अस्त हो तब तब भी आपको bhumi pujan नहीं करना चाहिए। ये तो हो गई किन किन परिस्थितियों में नहीं करना चाहिए। एक परिस्थिति यहाँ पे और है, पंचक में भी गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं होता है। जुलाई में आइए पंचक नोट कर लेते हैं कब से कब तक रहने वाला है। तो मंगलवार 23 जुलाई 2024 को दिन के बारह बजकर चार मिनट से पंचक आरंभ होगा और पंचक की समाप्ति होगी शनिवार 27 जुलाई शाम को पांच बजकर तीन मिनट पर। अर्थात मंगलवार 23 जुलाई से लेकर शनिवार 27 जुलाई तक पंचक है। पंचक में भी आपको गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। ये तो हो गई पूरी जानकारी किन किन परिस्थितियों में आपको गृह निर्माण कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। अब आइए मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। इस माह में मुख्यतः जो लंबे लंबे ज्यादा समयों के लिए मुहूर्त बन रहे हैं वो तीन मुहूर्त बन रहे हैं। अगर आप अपनी सुविधा अनुसार, अपनी राशि के अनुसार, बाकी सभी चीज़ों को देखते हुए अपने लिए व्यक्तिगत तौर पर मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है और यहाँ पे लिखना है भूमि पूजन मुहूर्त, बस इतना लिख के छोड़ देना है। यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ दो सौ इक्यावन रुपये की दक्षिणा से जमा कराकर अपने लिए व्यक्तिगत तौर पर मुहूर्त निकलवा सकते हैं। आइए अब जुलाई के मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। पहला जो शुभ मुहूर्त बनेगा वो शुक्रवार 19 जुलाई 2024 को बनेगा। इस दिन आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि रहने वाली है। नक्षत्र मूल रहेगा।
मूल नक्षत्र जन्म के लिए अच्छा नहीं होता है। कई लोगों का यह प्रश्न आ सकता है कि मूल नक्षत्र तो अच्छा नहीं होता। जी हाँ, किसी बच्चे का जन्म होता जब मूल नक्षत्र में तो वो अच्छा नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं है कि मूल नक्षत्र में सब काम ही छोड़ के बैठ जाएं। नहीं, बहुत सारे कार्य अच्छे होते हैं, जैसे भूमि पूजन मूल नक्षत्र में अच्छे माने जाते हैं। इस दिन पूरे दिन मुहूर्त रहने वाला है, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान आपको यहाँ भी रखना है। क्या क्या ध्यान रखना है? चंद्रमा से आपकी राशि की स्थिति आठवें ना बन रहे हो, ये जरूर ध्यान देना है आपको। दूसरा, इस दिन पूरे दिन के मुहूर्त हैं तो बीच में राहु काल भी आएगा। राहु काल की जानकारी आपको 18 जुलाई के पंचांग में मिल जाएगा। वहां पे आप जान पाएंगे 19 जुलाई को किस समय में राहु काल रहने वाला है। राहु काल का समय में आप भूमि पूजन ना कर लें आरंभ, इसका ध्यान जरूर रख लीजिएगा। दो चीज़ों का ध्यान रखिए, बाकी चीज़ें मैंने इसमें देख ली है। दूसरा जो शुभ मुहूर्त बनेगा वो बनेगा सोमवार 22 जुलाई 2024 को। इस दिन श्रावण मास की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहने वाली है, नक्षत्र धनिष्ठा रहने वाला है। इस दिन भी पूरे दिन मुहूर्त बन रहा है। यहाँ भी दो चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। एक तो अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति आठवें ना हो, इसका ध्यान रखना है। दूसरा ध्यान रखना है कि राहु काल जिस समय हो पूरे दिन में, उस समय में आपको भूमि पूजन आरंभ नहीं करना है। तीसरा जो शुभ मुहूर्त बन रहा है वो बन रहा है बुधवार 31 जुलाई 2024 को। इस दिन श्रावण मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि रहने वाली है, नक्षत्र मृगशिरा रहने वाला है। मुहूर्त का निर्माण होगा दिन के बारह बजकर तेईस मिनट से अहोरात्रि तक। यहाँ भी आपको दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है, राहु काल का ध्यान रखना है और चंद्रमा से आपकी राशि की स्थिति आठवें ना हो इसका भी ध्यान रखना है। तो मित्रों, यहाँ पर मैंने आपको भूमि पूजन का जुलाई 2024 का मुहूर्त बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।